कि मैं आप लोगों को आज श्टॉक का वीडियो दिखा रहे हूं बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पौडरी है देखो पौडरी तो होता ही है ना यह सब पौडरी होगा तब ही पता चलता है कि यह अर्दी है और बहुत यमी है अगर इसमें पौडर नहीं होगा ना अगर यह तो इसका कोई फैदा ही नहीं है पौडरी है तो बहुत अच्छा है यह है बाइद बार इसका भी मैं आपको दिखा देते है देखो यह देखो यह हर चीज में होता ही है तो यह पौडरी होता है तब ही पता चलता है यह ताजा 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 कटा है यह ग्रूप से मिक्स ह एक आप मिक्स है और यह हे रैट स्टोन एक और ब्लग कित कैट है इस लुग बार है और इदर मैंने लिया पानी पानी में गरम पानी था मैंने चल्ड जल्डी से वोगा है थोड़ा कोसा कोसा पानी रही है और इसमें लालूंगी यह डाला इसमें डस्ट तो होता ही है डस्ट से पता चलता है कि अभी अभी पता है प्यूर रेड है इसमें तीन लियर निकलेगा एक दो तीन चार भी हो सकता है इसको इस पर रख देती हुर और इसमें डालूंगी मैं यह तोटा हुआ बलैक औरो तोट गया है दिखो प्योर ब्लैक है अब आज आपको सुनाई दे रहा होगा यह मैं इस पर डाल देती हूं ब्लैक भी डाल दिया अब में इसमें डालूंगी एक वाइट बहुत सॉफ्ट है और कंची है बहुत ही यम्मी और अर्बी है अब यह अर्बी वाला स्टॉक आया ह प्योर बाइट है आप देख सकते हो इस वाला वाव बाइट नहीं है इसको भी मैं पानी में डाल देती है अब ब्लैक रड़ बाइट का तीनों को डालाएं मैं ने है बहुत दिनों के बार आज ने वीडियो गना रहे हूं तोकि तेवारों का ताई में कुछ टाइम नहीं मिल पा रहा है और यह ब्लैक बार है अब देख लो इसका लियर निकलेगा तो मैं दिखाऊंगे देखो इस परत नाम की चीज नहीं है डस्ट हो सकता है परत एक साइद से होगा यह देखो आपको परत नहीं दिखा रहा है तीनों साइद में परत नहीं है एक साइद में पर वाइट क्यूब्स और यह हैं वाइट मीनी क्यूब्स और ट्राइंगल इधर ही दो ब्लैक बार भी रखा हुआ है जगा नहीं है इसलिए ऐसे रखा हुआ एक उपर और आप यह देख सकते हो सारा स्टोन है रैट क्यूब्स है उपर ही वाइट जोइन पैंसल्स है लॉंग ब हुआ है एक उपर रखा हुआ है आप देख सकते हैं एक बलाइक किसी ने मुझे भोला था जो वीडियो में दिखाते हो ना आप तो अगर वीडियो में दिखाती हूँ अगर आप बान के जी में इस सब कुछ बोलोगे इतने बड़े बड़े चीज मांगोगे तो नहीं सब्सक्राइब कर देखा हुआ है कि इतना सारा जो इतना ज्यादा आइटम्स है वो मिक्स वान के जी में नहीं आपाता है अभी तो मैंने बहुत सारी समन आप लोगों को दिखाया ही नहीं है और जितना पार्षल है जिन-जिन का तो मंदे को निकल जाएगा सबका तो कि आज कि देखक हो मैंने कुछ तोल तोल कर रखा हुआ है माई साइट कर देती हूंmee क्या है कि यह है नाकुमत रोस्टेट तोल्रोस्टेट झाइन नोन दोまだनक्त कि कोरी कमी नहीं हा नाकमत पूरब्स पूरा स्टॉक है नीचे नीचे जोन पूरी है आप लोग साथ हम पंजाब बिस्कुट भी आपको मिल जाएगा जितना चाहिए उतना लाइट आ रहा है कि नहीं ठीक से मुझे नहीं पता इधर देखो आप बिक साइज ब्रोकन किट कैट का ही ब्रोकन मिलेगा बाइट ब्लैक रेड किट कैट सब कुछ यह भी देखो बिक साइज ब्रोकन है जैसे यह कि टुकड़े हैं यह निउ स्टॉक का ब्रोकन है सारे यह मैंने अलग ही रखा हुआ है लिक संकत्रा ब्रोकन के साथ यह देखो आप ब्रोकन ब्रोकेन में आपको पानी में डाल कर दिखा देती हूं थीड शारा लेके विक टिसी को भी चाहिए ब्रोकन उडर कर सकते हो यदे वाइट खोड़ी एक राट में सब्रोक्षा देखा देखा दी पानी में डाल नहीं दों स्काइब अब रोकेग से दीशंद चले नंगे यह थे श्यफी सब्रोक्षा समय ब्लैक है इतना यामी लगार इसको जैसे लग अब इतना सुन्दर सा येलो है इस लग रहा है मुलतानी नित्ति है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसका कलर वाइट का ब्रोकेन में जो है यलो है तो यह सब है स्टॉक में अगर किसी को पिचा ही है तो आप लोग ओडर कर सकते हूं इसके में अपने लिए पॉर्डर बना कर रखा है पंजाब की बिस्कित का मैंने यूज भी किया इसको बस पॉर्डर बना कर रख दिया है पॉलाटिंग में आपको दिखा रहते हैं यह वाइट खड़ी है यह ब्रोकन है पुनाने वाले ब्रोकन हो नीचे रखे हुए है यह न्यू ब्रोकन है यह पंजाब की बिस्कित की बोरियां है जिनको भी चाहिए यह रैड ग्रूप्स है मैंने साब पानी में डाल के दिखा दिया यह शारा मिक्सना को मठ है और इन बो इतर पैंसल से लाइट की दिखने जाए है इतर रैड ग्रूप्स है इसमें मीनी ट्राइंगल इंको चाहिए अब लोग ले सकते हैं और इधर बटर है मैं यह आप निकाल के रिखाते हैं पूरी में से अंधरे में दिखनी रहा है यह बटर है कि लोग पोलते रैड बटर च की ग्रूप्स है बाई